Undertaker, John Cena, the Rock, Roman Reigns और Cody Rhodes के मैच में सारे के सारे लोग इन्वॉल्व हो गए। Greatest WrestleMania main event match of all time और यकीन नहीं हो रहा बोलते हुए बट Roman Reigns आज मैच हार चुके हैं एंड Cody Rhodes की स्टोरी हो गई है finish. Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज हुए wrestlemania के Night 2 के पूरे शो के बारे में। भाई सब कुछ डिटेल में आपको पता चलेगा, बस इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि WWE का कंटेंट इस चैनल पर आ रहा है लगभग छह सालों से। सबसे पहला मैच जो शो पर आता है वो था Drew McIntyre versus Seth Rollins के बीच में, और ये था WWE World Heavyweight Championship के लिए। आज जो Drew McIntyre की एंट्री थी वो बढ़िया वाले गॉन्टलेट के साथ थी, तो बिल्कुल एक वॉरियर वाली फील Drew McIntyre दे रहे थे, जो अपनी फिजिक से वो वैसे ही देते हैं। सेथ रॉलिंस ने एंट्रेंस करी और मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, सारी चीजें आपको एक्सप्लेन करता हूं। मुझे बताना कि ये जो सेथ रॉलिंस का गियर था, आज सेथ रॉलिंस के साथ करना क्या चाहते थे, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा वियर्ड था। लेकिन खैर सेथ रॉलिंस इन सारी चीजों के लिए जाने जाते हैं। मैच स्टार्ट हो भाई एक बहुत ही तगड़ी पेस पर, और जिस तरीके से मैच स्टार्ट हो मुझे पहले समझ में आ गया था भाई कि सेथ रॉलिंस को लास्ट नाइट जो सफरिंग मिली है अपने मेन इवेंट वाले मैच में, जो टैग टीम वाला था रोमन रॉक के साथ जो उनका हुआ था, उसकी वजह से वो ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट शेप में नहीं है। और आते ही Drew McIntyre ने इस मैच में क्लेमोर किक लगा दी, लेकिन सेथ रॉलिंस उसके ऊपर किक आउट कर जाते हैं और पता चल गया था भाई ये मैच बहुत ही धूम धड़ाके के साथ चलने वाला है। इसके बाद रिंग साइड पर जाकर बहुत बार Drew McIntyre ने जो है सेथ रॉलिंस को पटका, लेकिन सेथ रॉलिंस ने काउंटर करके वहीं पर उनको पेडिग्री लगाई। इसके बाद सेथ रॉलिंस अपनी नी में दिख रहा था बहुत ज्यादा पेन में है, उन्होंने Drew McIntyre को स्टॉर्म किया, लेकिन Drew McIntyre kicks out. तो पता चल गया था फिनिशर फेस्ट जो है बहुत जल्दी शुरू हो चुका है। इसके बाद Drew McIntyre ग्लासगो किसके लिए जाते हैं, वो कहते हैं भाई क्लेमोर मार के इसको मैं साइड लगा दूंगा। लेकिन क्या जबरदस्त तरीके से भाई सेथ रॉलिंस ने काउंटर किया, एक मूव नहीं लगाया उन्होंने। सबसे पहले तो उन्होंने पावर बॉम्ब किया, पेडिग्री मारी और उसके बाद स्टॉर्म किया। ऐसा लग रहा था यार Drew McIntyre क्या सर्वाइव कर जाएंगे, बट Drew McIntyre ने सर्वाइव कर लिया। उन्होंने इसके ऊपर भी किक आउट कर दिया और ये चीज होने के बाद मुझे तो ऑलमोस्ट क्लियर हो गया था भाई अब यहाँ पे कोई चांस ही नहीं है कि Drew McIntyre वाला मैच हार जाएंगे। टॉप रो पर जाते हैं सेथ रॉलिंस की, वहां से मैं स्टॉर्म करूंगा। Drew McIntyre क्योंकि सीएम पंक कमेंट्री टेबल पर बैठे होते हैं तो उनको मॉक करते हुए कहते हैं कि मैं जीटीएस मारूंगा, वो करने के लिए जा रहे होते हैं। एंड then Drew McIntyre ने एक और क्लेमोर किक मारी जिसके ऊपर सेथ रॉलिंस फिर से किक आउट कर देते हैं। अब ऐसा लग रहा था यार ये करना क्या चाह रहे हैं, मतलब ना Drew McIntyre को देख के लग रहा है कि वो हारने वाले, ना सेथ रॉलिंस को देख के। पंक कमेंट्री टेबल से बड़े मस्त तरीके से बोलते हैं कि अब तो देखो ये Drew McIntyre अनाउंसर टेबल पर कुछ करने के लिए आएगा, क्योंकि उसे पता है रिंग में तो अब कुछ कर नहीं सकता। सेथ रॉलिंस को उसकी पूरी लिमिट तक लेके जाने के बाद भी, क्योंकि ये ड्रू और आपको पता है सीएम पंक अपना अलग ही चलाते रहते हैं। Drew McIntyre ने स्टॉर्म खाया अनाउंसर टेबल के ऊपर, रिंग में जाते हैं, लेकिन Drew McIntyre ने उल्टा ही पता नहीं कैसा अचानक से अपनी सारी एनर्जी को कलेक्ट करके क्लेमोर फिनिशर लगा दिया। और इस बार जब Drew McIntyre ने पिन किया तो सेथ रॉलिंस के पास इसका कोई जवाब नहीं था और Drew McIntyre ने भी इस मैच में अपनी स्टोरी को फिनिश कर लिया है। उन्होंने सेथ रॉलिंस को हरा के वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप को यहां पर कैप्चर कर लिया है। लेकिन जैसा कहा जाता है कि जीत जाओ तो उसके बाद सेलिब्रेशन करो। ड्रू मैकेंटायर ने भी वही किया, लेकिन ये सेलिब्रेशन भी उनको करना थोड़ा सा भारी पड़ गया क्योंकि वो सीएम पंक के पास जाते हैं उस बेल्ट को लेके, ऐसे बिल्कुल कि देख मैं तेरे सामने बेल्ट लेके आ गया। उसके बाद उन्होंने ट्रिपल एच का डीएक्स का वो सकिट भी किया जो कि सीएम पंक को ट्रिगर करने के लिए काफी था। उन्होंने पटका वहां पर ड्रू मैकेंटायर को, उनके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। एंड गेस what, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद थीम सॉन्ग हिट हुआ Damian Preist का, और जिस बंदे को हमेशा ट्रोल किया गया, अबे भाई तू क्यों अपने पास ये कैश इन कभी करेगा, यानी इस ब्रीफ केस को तूने रखा क्यों, इसका रंग चेंज करवा दिया। आज Damian Preist ने सबकी बोलती बंद कर दी, मुंह पे कह सकते हैं एक जोर का तमाचा मारा सारे लोगों को, और सक्सेसफुली, हाँ सक्सेसफुली Damian Preist ने कैश इन कर दिया। और सेम नाइट पर जब ड्रू मैकेंटायर चैंपियनशिप जीते हैं उसी नाइट पर Damian Preist भी जीत गए और उनके उन्होंने ड्रू मैकेंटायर के पास से कुछ मिनटों का ही टाइटल रेन रखा है। Damian Preist ने अपना साउथ ऑफ हेवन फिनिशर लगा के जो फिनिशर है लगाया और इस तरीके से वो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन बन चुके हैं। मेरे लिए भी एक्सेप्ट कर पाना मुश्किल हो रहा है कि ड्रू मैकेंटायर के साथ सेम नाइट पर ये सब क्या हो गया, लेकिन WWE ने I think बिल्कुल परफेक्ट मूवमेंट तक का वेट किया इसको करने के लिए, क्योंकि इतने टाइम से बिल्ड हो रहा था कि इस कैश इन का क्या करेंगे और आज WWE ने कर दिया। और जो सबसे ज्यादा खुश बंदा है इन सारी चीजों के बाद वो Damian Preist भी नहीं है, वो है सीएम पंक, क्योंकि उनको बहुत ज्यादा खुशी हो रही होती है इस तरीके से ड्रू मैकेंटायर को देख के। इसके बाद शो पर अगला मैच आता है फाइनल टेस्टमेंट वर्सेस प्राइड के बीच में। यहाँ पे स्पेशल गेस्ट रेफरी बाबा रहे थे, तो इस तरीके से इस मैच को और स्पेशल फील दी। यहाँ पे अटैक कुछ ऐसा होता है कि सारे के सारे बंदे कैंडो स्टिक लेके जो है बॉबी लैशली के पीछे पड़े हुए हैं, पिन की वो कोशिश करते हैं, बी फैब भी आ जाती है, उसके बाद स्कारलेट बूड्रो भी आ जाती है, वो मतलब ये सब तरीके से उन्होंने भसड़ वाला मैच इसको पूरी बनाने की कोशिश करी। एट the and में ये बोलूंगा कि पहले मैच के बाद इसमें इतना कोई इंटरेस्ट नहीं था और इस फ्यूड में भी सही में लोगों का वहां पे इंटरेस्ट नहीं, क्राउड इतना ज्यादा कोई खुश लग नहीं रहा लग नहीं रहा था। लेकिन मॉन्टेस फोर्ड का जो स्प्लैश है, चाहे मैच अच्छा हो बुरा हो, वो हमेशा यूनिक और स्पेशल लगता है। जब उन्होंने वो लगाया कैरियन क्रॉस के ऊपर, वो टेबल के ऊपर लेटे हुए होते हैं, तो बॉबी लैशली ने पिन किया, तो फिर ये जो है मैच जीत चुके हैं Bobby Lashley and Street Profits की फैक्शन। इसके बाद अगला मैच आता है LA Knight versus AJ Styles के बीच में। एलए नाइट और एजे स्टाइल्स क्योंकि एक दूसरे से बहुत ज्यादा खुंदक में है, तो शुरुआत से ही मैच में उन्होंने एक दूसरे को तोड़ा फोड़ी करने से स्टार्ट किया। एलए नाइट का ये मूव हमेशा ही स्पेशल लगता है जब वो अनाउंसर टेबल के ऊपर जाके अपने ओपोनेंट की मुंडी को तोड़ते हैं। एजे स्टाइल्स इस मैच में एक आइडिया ट्रिक के साथ आए थे कि वो एलए नाइट की जो नी है उसके ऊपर अटैक करेंगे और वो वो करते भी हैं। एलए नाइट की वो जो टॉप रो ऊपर जंप है वो हमेशा ही कूल लगती है, और इस बार तो उन्होंने कूद के जो जर्मन सुप्लेक्स मारा भाई, वो स्पॉट अगर जरा भी इधर उधर होता ना, पता नहीं कितनी प्रॉब्लम में आ सकते थे। एजे स्टाइल्स ने अपना सबमिशन काफ क्रशर लगाया, नी को फिर से टारगेट कर रहे हैं। एलए नाइट ने कहा भाई तू क्या करेगा मैं बताता हूं तुझे अच्छे से। उन्होंने रिंग साइड पर जो मैट होती है उसको ही निकाला कि वो कुछ करेंगे, लेकिन उल्टा वो चीज उनके ऊपर ही भारी पड़ जाती है क्योंकि जो बुरी तरीके से एलए नाइट उसके ऊपर गिरे। अब रिंग में जाके 450 को ब्लॉक किया और एलए नाइट ने कहा कि चल भाई अब तो तेरे बस की कुछ है नहीं यहाँ पे। उन्होंने बी मार के इस मैच में एजे स्टाइल्स को पिन कर दिया और बहुत ऑब्वियस इस मैच का जो है रिजल्ट भी था। एल वाला मैच जीत चुके हैं। अब आता है शो पर यूएस चैंपियनशिप के लिए match Logan Paul versus Randy Orton versus Kevin Owen. सबसे पहले एंट्री हो रही है प्राइम वाली एक बॉटल बंदा कोई पहने हुआ आया है और पता था इस बंदे का रोल मैच में होगा, लेकिन ये बंदा वो निकलेगा ये मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। रैंडी ओटन और केविन ओवंस की एंट्री भाई मुझे इतनी ज्यादा फनी लगी ना, वही वाली गोल्फ कार्ट जिससे उन्होंने लोगन पॉल को चेज किया था, दोनों के दोनों उसी में बैठ के आते हैं। केविन ओवंस पहले आगे चले गए, फिर उनको लगा अरे मेरा दोस्त भी तो आ रहा है रैंडी ओटन, उसके बाद वो रैंडी ओटन को भी लेके आते हैं। शुरू में दोनों की स्ट्रैटेजी बिल्कुल सेम थी, दोनों ने जो है अटैक किया लोगन पॉल के ऊपर, लेकिन एक मोमेंट पर जब दोनों ही पिन करने चले लोगन पॉल को तो रियलाइज करते कि अरे बेटा हम तो अपने अपने लिए लड़ रहे हैं, तो फिर उसके बाद दोनों खुद भी लड़ना शुरू कर देते हैं। रैंडी ओटन ने आरकेओ हिट करने की कोशिश करी, हालांकि वो आरकेओ लगता नहीं है। अब लोगन पॉल ने इसका फायदा उठा के buckshot lariat I think मारा था, हाँ दोनों को, उसके बाद दोनों को पिन करते, दोनों में से कोई भी नहीं मान रहा था। अब यहाँ पे Randy Orton double spike DDT मार देते हैं दोनों को और मेजर कर रहे होते हैं कि किसके ऊपर आरकेओ लगाएं, किसी के ऊपर भी आरकेओ नहीं लगा। उल्टा वो मूव मुझे बहुत अच्छा लगा जो कोड ब्रेकर लगाया कि केविन ओवंस ने, और वो दोनों ही अटैक हो जाता उससे लोगन पॉल के ऊपर भी और रैंडी ओटन के ऊपर भी, क्योंकि एक को कोड ब्रेकर लगा और एक नीचे होता है। रैंडी ओटन ने अपना आरकेओ लगाया केविन ओवंस को, लेकिन केविन ओवंस इसके ऊपर किक आउट कर देते हैं। अब लोगन पॉल आते हैं अपनी उन जादुई शक्तियों के साथ जिसको वो हमेशा यूज करते हैं, और वो उनका ब्रास नकल वो यूज तो कर लिया, लेकिन रैंडी ओटन कह रहे हैं भाई मैं भी बड़ा हरामी आदमी हूं, उन्होंने उसके ऊपर भी किक आउट कर दिया। लोगन पॉल भाई अब इस पॉइंट पर ऐसे हो गया था कि अब मैं करूं क्या, यही तो मेरा मेन मूव था, इससे ही जो है इसे किक आउट कर दिया। वो फिर से जा रहे होते ब्रास नकल वाले पंच के साथ। अब रैंडी ओटन भी कह रहे हैं मेरे पास भी अपना वेपन यूज करने की बारी आ गई, और वो लोगन पॉल की तरह ब्रास नकल नहीं है, उनकी है सबसे ज्यादा बुरी खतरनाक किक जिसको पंट किक के नाम से जाना जाता है, वो उसको लगाने के लिए जाते हैं, बट लोगन पॉल वहां से हट जाते हैं। इसके बाद मैच में इंटरफेरेंस होती है उस बंदे की जिसने प्राइम वाली बॉटल पहनी हुई थी, और ये बंदा कोई और नहीं बल्कि स्पीड थे, और स्पीड रैंडी ओटन को देख के जो उनका हमेशा कुत्ते की तरह भौंकने वाला स्टाइल होता है वो करते हैं। रैंडी ओटन ने बहुत अच्छा उनको सबक सिखाया, अनाउंसर टेबल के ऊपर जो है उनको आरकेओ के साथ उन्होंने ट्रीट किया। केविन ओवंस ने इसके बाद मैच में दबदबा बना लिया भाई, उन्होंने सबसे पहले पॉप अप पावर बॉम्ब लगाया लोगन पॉल को, स्टनर लगाया रैंडी ओटन को, लेकिन रैंडी ओटन ने इसके ऊपर किक आउट कर दिया। अब रैंडी ओटन अपने साथ उसी आरकेओ को लेके आते हैं जिसको वो इस मैच में एग्जीक्यूट करने वाले थे, और वो था केविन ओवंस के पॉप अप पावर बॉम्ब को ट्रांजिशन लेना आरकेओ में। वो आरकेओ उन्होंने लगा भी दिया, लेकिन एंड में लोगन पॉल ने जल्दी जल्दी इधर भगदड़ मचाई, स्प्लैश मार दिया उन्होंने केविन ओवंस को और पिन करके इस मैच में सक्सेसफुली अपनी यूएस चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया। यही इस मैच का रिजल्ट लग रहा था और लोगन पॉल इस मैच में विक्ट्री के साथ आ जाते हैं। इसके बाद शो पर आता है अगला मैच बेली वर्सेस इयो स्काई के बीच में, और ये था विमेंस चैंपियनशिप के लिए। बेली को इस मैच में जिस नेक्स्ट लेवल का क्राउड की तरफ से सपोर्ट मिल रहा था वो तो भाई कुछ अलग ही था। ऐसा लग रहा था सारे लोग बेली के लिए रूट कर रहे हैं। मून सॉल्ट लगाने की काफी कोशिशें की इसमें इयो स्काई ने, कुछ ब्लॉक होता है कुछ लगता है, किसी के ऊपर किक आउट कर दिया बेली ने, और जब वो जितनी बार वो किक आउट कर रही थी वो देखने में उतना ज्यादा स्पेशल लग रहा था। पूरे मैच में मोस्टली जो कंट्रोल है वो इयो स्काई के पास था और वो टारगेट कर रही थी बेली की नी के ऊपर। बेली को अब इस पॉइंट पर समझ में आ गया था कि उनको कुछ ऐसा करने की जरूरत है जिसकी वजह से इयो स्काई हारे, क्योंकि वो हराना आसान तो नहीं होने वाला। और पूरा मूव्स का एक सीक्वेंस आता है जिसने इस मैच को फिनिश किया। सबसे पहले उन्होंने सुप्लेक्स मारा, एल्बो ड्रॉप मारा, उसके बाद रोज प्लांट अपना फिनिशर लगा के बेली ने जब पिन किया इयो स्काई को तो उनको wrestlemania की स्टेज पर अपना मूवमेंट मिल गया है। क्राउड बहुत ज्यादा खुश था क्योंकि बेली ने इस मैच में हरा दिया इयो स्काई को सक्सेसफुली और वो बन चुकी है आपकी नई विमेंस चैंपियन। बहुत एक डिजर्विंग विनर और WWE का यहाँ पर एकदम सही डिसीजन भी है। अब आता है गाइस शो का main event, undisputed WWE universal championship के लिए match Roman Reigns versus Cody Rhodes. और यहां से अब इस वीडियो के एंड तक जो मैं आपको सारी चीजें बताने वाला हूं वो है प्योर ग्रेटनेस। ये तो पता था कि ये मैच बहुत ज्यादा ड्रामेटिक होने वाला है, ये मैच में इमोशंस हाई होने वाले हैं, ये मैच में इंटरफेरेंसेस होंगी और वो सारे बॉक्सेस पर चेक किया WWE ने बहुत ही परफेक्ट तरीके से। इससे बढ़िया एग्जीक्यूशन इस मैच का कुछ हो नहीं सकता था। मैच की स्टार्ट होती है जब Cody Rhodes की एंट्रेंस होती है, भाई वो एक स्कल वाली एंट्रेंस के साथ वो बड़े थे जिसमें बहुत कूल लग रहे थे। ब्रांडी रोड्स अपनी वाइफ के साथ एंट्रेंस करते हैं। बहुत सारे लोगों की डिमांड रहती है इंक्लूडिंग मी कि Roman Reigns को स्पेशल एंट्रेंस देनी चाहिए। उनको स्पेशल एंट्रेंस मिलती है जहां पे उनका म्यूजिक प्ले किया जा रहा था, थोड़ी सी उसकी जो टोन है, जो वाइब है, वो डिफरेंट लग रही थी। हालांकि था वो Roman Reigns का हेड ऑफ the table वाला म्यूजिक ही। अब यूजुअली Roman Reigns के मैचेस बहुत स्लो पेस पर स्टार्ट होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा लगा नहीं क्योंकि क्योंकि ये ब्लड लाइन रूल्स वाला मैच था। आप इसे नो डिस्क्वालिफिकेशन की तरह मान सकते हो, लेकिन इसमें ब्लड लाइन के मेंबर्स आने वाले हैं ऐसा हम आइडिया लगा रहे थे, जो कि आए भी, लेकिन कुछ अलग चीजें भी थी Cody Rhodes की तरफ से। टेबल निकालते हैं Cody Rhodes पहले, Roman Reigns कहता है चल तू क्या टेबल निकालेगा, और टेबल अंदर कर देते हैं। क्राउड पूरा Roman Reigns के ऊपर टर्न ही हुआ पड़ा था। Roman Reigns और Cody Rhodes ऑडियंस के बीच में, क्राउड के बीच में जाके भी लड़ते हैं और ये आइडिया Roman Reigns का ही था, लेकिन वो उनके ऊपर ही भारी पड़ जाता है क्योंकि वहां पर Roman Reigns खुद ही, मतलब Cody Rhodes उनको टेबल के ऊपर पटक देते हैं। Roman Reigns रिंग में लेके आते हैं Cody Rhodes को। पूरे मैच में उन्होंने कंट्रोल रखा हुआ था। एंड Roman Reigns के मैचेस की सबसे खास बात ये होती है ना, मैं आप स्पीयर की बात कर रहा हूँ ना मैं सुपरमैन पंचेस की बात कर रहा हूँ, जिस तरीके से वो मैच डिलीवर नहीं करते, ऐसा लगता है कि वो वो कोई स्टोरी टेल कर रहे हैं। मतलब वो ट्रैश टॉक जो करना शुरू करते हैं कैमरा में देख के, कोडी के बारे में कहते हैं ऐसे चला जाए, तेरा इलाका नहीं मेरा इलाका है। वो जिस तरीके से मैच को वो कैरी करते हो बहुत ज्यादा स्पेशल बनाता है। Roman Reigns ने मल्टीपल अटेम्प्ट भी किए यहाँ पर पिन करने की, लेकिन हर बार Cody Rhodes ने किक आउट ही कर दिया। लेकिन अब तक Roman Reigns ने ऐसा कोई मूव भी नहीं लगाया था Cody Rhodes के ऊपर। इसके बाद क्या होता है, Roman Reigns खुद क्रॉस रोड्स फिनिशर, जो Cody Rhodes का फिनिशर है, वो लगाते हैं Cody Rhodes के ऊपर, लेकिन इस पर Cody Rhodes ने ऑब्वियसली किक आउट ही करना था। Roman Reigns सुपरमैन पंच के लिए जाते हैं, लेकिन Cody Rhodes ने अपना बायोनिक एल्बो मारा जो कि Cody Rhodes को वापस इस मैच में लेके आता है। इसके बाद Cody Rhodes को अनाउंसर टेबल के ऊपर कुछ हरकतें करनी है, लेकिन वो हरकतों के ऊपर जाते हैं Cody Rhodes, उससे पहले ही Roman Reigns ने अपना अल्ट्रा लेजेंडरी मूव निकाला और यह है लो ब्लो। लो ब्लो मारने के बाद Roman Reigns के चेहरे पर जो स्माइल थी वो भी बड़ी मस्त लग रही थी, क्योंकि उनको पता है कि किस इविल इंटेंशन के साथ उन्होंने ये चीज करी है। सुपरमैन पंच वो जरूर एग्जीक्यूट कर देते, लेकिन Cody Rhodes ने इसके ऊपर किक आउट कर दिया। Cody Rhodes फाइट बैक करते हैं, उन्होंने कोडी कटर लगाने के बाद Roman Reigns का ही स्पीयर ठोक दिया, लेकिन Roman Reigns ने भी यहाँ पर अपने स्पीयर के ऊपर, मतलब वो तो किक आउट ही करना था, तो Cody Rhodes यहाँ पे अपने अटेम्प्ट में सक्सेसफुल नहीं हो पाते। अब यहाँ से Cody Rhodes ने क्रॉस रोड्स हिट किया, एक बार नहीं मल्टीपल टाइम, और ऐसा लग रहा था कि शायद मैच जो बस फिनिश ही हो चुका है या होने जा रहा है, जिमी ऊसो आ जाते हैं और जिमी ऊसो आए तो उन्होंने सुपर किक मार दी। अब समझ में आ गया था भाई यहाँ से ब्लड लाइन की जो है फुल बकलोली शुरू होने वाली है। लेकिन जे ऊसो आए जो कि इक्वलाइज करता है कोडी रोड्स के लिए सिचुएशन, और क्या स्पीयर मारा भाई जे ऊसो ने जिमी ऊसो को। और ये चीज देख के रोमन रेंस तो कह रहा है भाई क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। कोडी ने पीछे से पिन अटेम्प्ट किया, ऐसा लग रहा था कहीं रोमन रेंस ऐसे तो नहीं हारने वाले जब रोल अप करके वो पिन हो जाएंगे, लेकिन ऐसा सीन यहाँ पे नहीं होता। रोमन रेंस ने स्पीयर मार दिया उल्टा कोडी रोड्स को and Cody Rhodes still kicks out. और जब उन्होंने किक आउट किया वो जरा उसको जा, उसको उस क्राउड के वॉल्यूम को जाके सुनोगे तो आपको समझ में आएगा कि वो लोगों के लिए भी कितना बड़ा मूवमेंट था उनको विश्वास दिलाने के लिए कि भैया कोडी रोड्स इतनी आसानी से इस बार हार नहीं मानने वाला। कोडी रोड्स ने उल्टा बैरिकेड के थ्रू जो है स्पीयर मारा रोमन रेंस को। उसके बाद कोडी रोड्स क्रॉस रोड्स के लिए जाते हैं, फिर से उन्होंने मारा एंड एग्जैक्ट वही सेम चीज जो हमने लास्ट ईयर wrestlemania में देखी थी वही होती है। सोलो सिकोवा आके टपक गए और उन्होंने समोन स्पाइक मार दिया। अब समोन स्पाइक मारने के बाद वहां का क्राउड का इतना ज्यादा हीटेड रिएक्शन जो बूज हो रही थी सोलो सिकोवा के लिए, क्योंकि हर कोई बंदा सोलो सिकोवा को देख के इरिटेटेड हो चुका था। एंड कोडी रोड्स के ऊपर पिनफॉल की कोशिश की जाती है, वन टू, लेकिन तीसरा काउंट होने से पहले कोडी रोड्स ने यहाँ पर किक आउट कर दिया। और उस, उस किक आउट के ऊपर जो पॉप मिला कोडी रोड्स को, फैंस इतने ज्यादा एक्साइटेड थे बिल्कुल मैच के एंड में कि यार कोडी रोड्स आज हमारे सामने बस स्टोरी को फिनिश कर ही ले। इसके बाद क्या होता है, जॉन सीना का थीम सॉन्ग प्ले होता है भाई। मतलब हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जॉन सीना आएंगे और एक्सपेक्ट ही कर रहे थे कि इसी मैच में आएंगे, लेकिन जो तरीके से WWE ने डाला, क्योंकि सोलो और जॉन सीना की हिस्ट्री आपको पता है, सोलो सिकोवा ने जॉन सीना को हराया हुआ है WWE के क्राउन जूल शो में, तो उन्होंने रोमन रेंस के ऊपर तो डबल ए फिनिशर मारा जो इतना ज्यादा अनरियल लग रहा था कि ये रोमन और कोडी के मैच में जॉन सीना कहां से आ गया। अनाउंसर टेबल के ऊपर उन्होंने ठिकाने लगा दिया सोलो सिकोवा को। और जब रिंग में खड़े होते हैं John Cena, the final boss का म्यूजिक हिट हुआ, रॉक ने अपनी एंट्रेंस करी और जब जॉन सीना और रॉक एक बार फिर से आमने सामने होने वाले हैं, जॉन सीना अपने you can not see me वाला जेस्चर किया, लेकिन उल्टा ही उनके ऊपर ही पड़ जाता है क्योंकि अपना जो रॉक बॉटम है रॉक ने वो हिट कर दिया। इसके बाद अब रॉक बिल्कुल तैयार थे कि बेल्ट के साथ वो कुछ कारनामा करेंगे, लेकिन शील्ड का म्यूजिक हिट हुआ और मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोलूंगा, एक बार को मेरी इतनी फट गई कि यार क्या डीन एम्ब्रोज आने वाले हैं यहाँ पे, लेकिन सेथ रॉलिंस आते हैं शील्ड के वेस्ट के साथ में, स्टील चेयर भी उनके हाथों में थी, बट रोमन रेंस ने उनको कुछ करने से पहले ठिकाने लगा दिया। इसके बाद होती है इस मैच की मुझे सबसे ज्यादा अनएक्सपेक्टेड चीज लगी, वो था अंडरटेकर का गोंग। चलो स्टोन कोल्ड को एक्सपेक्ट कर रहे थे लेकिन वो यहाँ पे नहीं था। अंडरटेकर का गोंग बजता है, अंडरटेकर और रॉक आमने सामने थे, रॉक का चेहरा फट के ऐसे चार हो चुका था कि भाई ये मैंने अपने किस सामने भूत को देख लिया, किसको देख लिया, क्या ये सही में होने वाला है, क्या मैं पिटूंगा, और पिटते भी हैं वो, चोक स्लैम जो उन्होंने खा लिया। इसके बाद अंडरटेकर का गोंग फिर से बजता है, अंडरटेकर वहां से जाते हैं। रोमन रेंस को लगता है कि अब उनके पास मैच फिनिश करने का मौका है, वो स्पीयर के लिए जा रहे होते हैं, लेकिन कोडी रोड्स ने उसको ब्लॉक किया। पहला क्रॉस रोड्स, दूसरा क्रॉस रोड्स और तीसरा क्रॉस रोड्स, और इसके बाद जब उन्होंने पिन किया रोमन रेंस को, तो ये वो पिन था जो कि रोमन रेंस की 1316 दिन की टाइटल रेन को ब्रेक करने के लिए काफी था। वन टू थ्री, और जो स्टोरी है वो wrestlemania में फिनिश हो चुकी है। रोमन रेंस अपनी अनडिस्प्यूटेड WWE यूनिवर्सल चैंपियनशिप को फाइनली हार चुके हैं and Cody Rhodes is the champion. उसके बाद जो इमोशंस है वो सबके चेहरों पर देखे जा सकते थे।
बिल्कुल लास्ट में कुछ ऐसा मोमेंट था जब सारे के सारे लोग रिंग में हैं, उसमें जॉन सीना है, उसमें सीएम पंक भी है, जे ऊसो, सैमी ज़ेन, रैंडी ओर्टन, ब्रूस प्रिचर्ड को भी वो बुलाते हैं, ट्रिपल एच को भी बुलाते हैं और कहते हैं, गले मिलते हैं, हग करते हैं। कोडी रोड्स के लिए बहुत ज्यादा इमोशनल मोमेंट था। इसके बाद एक बहुत छोटा सा उन्होंने प्रोमो भी कट किया जिसमें वो ब्रूस प्रिचर्ड और ट्रिपल एच को अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। एंड ये ऐसा मोमेंट था जब कंधों पर उठाया गया कोडी रोड्स को और ऐसा लग रहा है कि सारी ताकतों ने मिलके कोडी रोड्स की हेल्प करी है और ये अगेंस्ट गई रोमन रेंस के। पर्सनली मैं बहुत ज्यादा खुश हूं कोडी रोड्स को इस तरीके से देखते हुए, लेकिन रोमन रेंस के लिए बुरा लगा क्योंकि जब कोई ऐसी बड़ी लेजेंडरी चीज एंड होती है जिसका हम इतने टाइम से पार्ट बने, तो जब वो अपने एंड मोमेंट पर आती है तो उसके लिए बुरा जरूर लगता है। बट यस, ये वो फिनिशर wrestlemania का जो कि सालों साल याद रखा जाएगा एंड शायद इस तरीके का मैच WWE आगे जाके कभी और डिलीवर नहीं कर सकती। वीडियो अगर आपको गाइस ये अच्छी लगी तो उसे लाइक करके जरूर जाना, रेटिंग का एपिसोड भी आने वाला है उसके लिए स्टे ट्यून्ड, और बाकी अपने WWE यार दोस्तों के साथ भी आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।